हलो फ्रेंड्स एक बार फिन आपका स्वागत है हमारे इस यूटूब चैनल पर आज के इस वीडियो में हम सिखेंगे कि एक्सेल के अंदर सम फॉर्मूला और आटो सम फॉर्मूला का यूज कैसे करते हैं ठीक है तो चलिए हम सबसे पहले क्या करते हैं एक्सेल में कुछ नं फॉर्मूला को यूज करेंगे ठीक है तो यह हमने मान के चलिए यह नंबर से इस पर हम क्या करते हैं सम और आटो सम फॉर्मूला यूज करेंगे तो सबसे पहले जानते हैं कि सम फॉर्मूला यूज करने का सिंपल तरीका क्या है देखिए हम लोग यहां फॉर्मूला कीजिएगा तो आपको उस formula में क्या करना है वो आपको यहां सामने में सो करा देता है चलिए अभी जैसा यह बोला गया है तो इसमें सभी numbers पर ही काम करता है तो simply क्या करेंगे सभी numbers को हम drag करके select कर लेंगे उसके बाद bracket close करके enter press करते हैं तो देखिए क्या हुआ कि यह सभी numbers क some करके दिखा देता है आपको अब चलिए जानते हैं की auto school formula कैसे apply करते हैं तो जैसे हमने यहां समद किया था हम इसको the delete कर दी अब देखिए इसी table में यहाँ पर ही हम क्या कर रहे हैं auto sum formula अपलाई करना है तो उसके लिए हम क्या करेंगे आपको आ जाना देखिए home में आप रहिएगा यहाँ पर देखिए आपको editing के अंदर में auto sum मिल जागा यहां पर drop down arrow की मिल जागा इस पर click कीजिए click करने के बाद यहां से sum वाले को select कीजिए तो जैसी देखा आपने कि हमने sum select किया तो यह automatically सारा formula apply कर दिया साथ हमें selection भी यह automatically कर लेता है उसके बाद हम लोग enter press करेंगे तो देखिए यह automatically auto sum हमारा formula apply हो गिया साथ में calculate करके भी आपको दिखा दिया तो आज के इस वीडियो में आपने देखा कि कैसे हम लोग sum formula और auto sum formula को apply करते हैं और यहीं नहीं दोस्तों आप Excel में जो भी चीज़ सिखना चाहते हैं आप हमारे चैनल पर सिख सकते हैं और ओ भी काफी simple तरीके में तो हमारे इस चैनल को subscribe जरूर कीजिएगा और हमारे description में जाएए इसी वीडियो के आपको वहाँ पर playlist मिल जाएगा वहाँ से आप जो भी वीडियो मैंने अभी तक बना की दिये हैं आप उनसे देखिए उनसे आप जरूर कुछ नग कुछ नया सिखेंगे और यही नहीं इसके अलावा भी MS Office के जितने भी applications है उन सभी के courses आपको यहाँ पर free of cost में provide कर आता हूँ तो आप देखिए उसको और सीखिए और जम के practice कीजिए चलिए आज के स्वीडियो में इतना ही मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ नई tricks के साथ कर देखिए